स्किजोफरीनिया के कारणों में जेनिटिक और बायोलॉजिकल कारणों के अलावा जो एन्वार्निमेंटल फैक्टर्स की थियरी है उसको रिसर्च में बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं मिली है कुछ लोग सोचते हैं कि तनाव से ये बिमारियां पैदा होती हैं साइकोटिक डिसॉर्डर्स खासकर स्किजोफरीनिया तनाव की वजह से नहीं होता है पर तनाव इन बिमारियों के होने का एक ट्रिगर जरूर हो सकता है मतलब कि stress is not actually a cause of these problems but can act as a trigger so sometimes काफी तरह के stressors हैं जो trigger बन सकते हैं स्किजोफरीनिया के onset के लिए sleep disturbance, exam stress, कोई major incident या accident, movement from one place to another and उस movement के दौरान adjustment ना हुपाना drug abuse एक बहुत significant factor है in the onset of schizophrenia जो कि कई बार confused भी कर जाता है कि यह drug related psychosis है या primary psychotic disorder जैसे की schizophrenia है इसमें गांजा, सुलफा, अफीम, morphine इन दवाओं के सेवन की वज़े से इन दवाओं के abuse की वज़े से भी psychotic symptoms आ सकते हैं जो कि primary schizophrenia का trigger point हो सकता है इसलिए जो diagnosis किया जाता है psychotic disorders में उसमें largely clinical symptoms और उनकी duration को importance दी जाती है क्योंकि इसको diagnose करने के लिए कोई specific objective measure, lab measure या scans नहीं होते हैं क्योंकि जाता है